पूरी तरह राबा और घर घर तक सरकार की योजनाए पहुचाने की कोशिश कुछ और मुझे इस बात की खुशी है कि मुस्लिम समाच की और से भरपूर सायोगर साथ मुझे मिला लेकिन साथियों दिन पे दिन जिस तरीके से भसे परदा इनकी सूरते सामने हने लगी इनका असकी चैरा हमारे सामने आया और ये मुश्मिम गिरों की काईदा जिस तरह इनोंने पास किया मैं उस काहिडे के पुर्जोर मजब मत करता हूँ और आज मैं आप लोगों को हाजिर राजिर जान के आपके सामने यह एलान करता हूँ कि आज से मैं भर्टले जंतापाटी के शायर अध्यश्पत और अपनी सदे सदे से राजिन आजिए आज से हमारे समाच के खिलाप चाहे हमारे काम के खिलाप चाहे मढ़ाख के साथ और आप लोगों से यह अम्रोग करता हूँ करता हूँ कि आने वाले वक्त में हम इस तैरीक को आगे बढ़ाएंगे सिर्फ आज का दिन एक परदाशन करके हम रुखेंगे नहीं हम इस तैरीक को आगे बढ़ाएंगे ताके इस मुल्क की हुकुमत ये बात की मानने के हुरुस्तान का शहरी मुसल्मान जिसने अपनी शाधत दी तब तब ज्यादा मुसल्मानों ने इस मुल्क को आज़ाद कराने में अपनी पुर्बानिया दी ये एनर्जी और कैप सियाभी के जरीए से भुरुस्तान से मुसल्मानों को बेदाखर करने की शाधिश हैं हमारी खामूशी को ये कमजोरी ना समझे ये हमारी समझता की और खामूशी है लेकिन से हुकुमत हमारी कमजोरी ना समझे हम इंदुस्तान के हुकमरानों को और जिस तरीके से प्लेश के ग्रामंत्रिया मिश्या ने लोकसभा और विदान की राज्यसभा में जिस तरीके से स्टेक्मेंट दिये इस साफ जाहिर होता है कि यह उतुमत मुसल्मानों के खिलाफ है और इस मुल्ट से मुसल्मानों को निकालने की साजिश रच रही है बस इतना कहिके मैं अपना अलफाज सत्म करता हूं शूर्टिया देश को अज़ाद कराने के लिए अपना खुन पसिनाय किया है जितनी तेदाद में नौर मुसल्म लोगों ने अपनी कुर्बानिया दी है उतनी तेदाद में या कमोबेश उस से ज्यादा तेदाद में हमारे खाउन के आम लोगों ने और उल्माओं ने अपनी कुर्बानिय दिये इतियाद गवा है तारीख गवा है कि हमारे मुल्क के कई उल्माओं को एक साथ हजारों की तेदाद में जाड़ों पर लड़का के भासी दी गई मुझे लगता है कि मौजुदा सरकार उस बात को भूल गई जब मुसल्मानों ने अपने खुर्बानी पेश की थी इतियाद गवा है अगर यूटूब पर जाकर आप राम पुन्यानी देखेंगे और राम पुन्यानी का सही इतियाद भूलेंगे तो बताएंगा मुसल्मानों ने अपनी क्याक्य खुर्बानी दी है इसी लिए मेरी मुझारिश है आप सब लोगों से कि हम पुर्जोर मुखालबत कैप ही करेंगे क्यों कि ये हमारे समविदान की धज्य उड़ा रहा है और ये जो है मुसल्मानों को हिरासा करने की साज़िश है पहली बात तो ये मुम्पिन नहीं है कि इतनी बड़ी संक्या में मुसल्मानों को देश के बाहर किया जाए दूसरी बात ये कि अगर ये लोग चाते हैं कि हमको डिटेंशन केम में भेजा जाए डिटेंशन केम बज़ तो वो चीज़ है जहां पर बेदखल होने वारे इसलिए हम सरकार से घुजारिश करते हैं मौझनों सरकार भाराष बैठी है इससे घुजारिश करते हैं कि बिल को लागूना होने दिये जाए इतना कहका मैं दोलब सब्सक्राइब जाना चाहता हूँ कि कैड जो है सिटिजनशिप अमेंडमेंट बिल एक यह जो पास किया गया यह एक बुजदिली की निशानी है क्योंकि यह ऐसी कौम है इन्होंने हमेशा बुजदिली का काम तिया है ना तुराम गोर से ने गानी जी को मानने के लिए जब गया तब कि उ मुसलमानों की जरूरत हिंडु स्कार को हमेस को रही है है हिंडिस्तां की छायओ कोई भी सरकार हो। पूरे अक्सरयत की हुने के बावजूत थी मुसलमानों के खिलाफ Confederaterap ऐन्हें काएपास करना पूर रहा है ठीकि यह कौम बुजदिल है यह मुसलमानों का सामना नहीं कर सकती। इंशाललह ही जिनाई होगी। और हमें इस मुल्क के लिए अगर धरूरत पड़ी तो एक बार और हमें आज़ादी की लड़ाई लड़नी होगी। उसके लिए हम पूरे प्रिया है। किसी को भी कोई डिरनी की ज़रूरत नहीं है। हिंदुस्तान की कोई मुसलमान भाल भी पाका नहीं कर सकती। इंशाललह मुर्णी तरह कोई खलत चीज़ को बड़ावा नहीं दिया है। हमेशा से इस मुल्क के लिए सिकमत अनγान दिया है। और आगे भी देते रहेंगे। alleen करेंगे साथ ही साथ मुसलमान भाइयों की भी इवाज़त करेंगे तो फिकत करने की अगर हमारी मिटिंग इन के डेलिगेशन देने के पाउप से तो मैंने वाँ यह का कि मिझे पच्चीज वर बत्रों में हजारों डेलिगेशन के साथ माचा जाए चुगा हूं कि देने से कुछ हासिन नहीं होता है लेकिन फॉर्मेलिटी होती है एक डेलिगेशन के जरीए हमारी अम्राव की अवान की आवास पहुचाना इसलिए जरूरी समझे हमने आज आप तमाम लोग यहां आए आप लगों हमारे साथ दिले होकर हमारा साथ दिया मैं तमाम को शुक इससे निफसान से मुसल्मानों के लिए इसलिए दराल महरभाली इसको हमारे हमतां की मैदूर बद करिए एनर्जी और सीएबी जो है इसका जवाब हिंदुस्तान के एक्षपचीस तो लोगों को देना पढ़ेगा हर शप्स को देना पढ़ेगा वो गैर मुस्मिन लोग जिनके बास अगर कोई डॉक्डमेंस नहीं है उनको यह साबिद करना पढ़ेंगा या थो भंगला दैस्ट से आए या वो पाकिस्तान से आय या वो अकवानिस्तान से आए इसलिए यह अन्दोर्न के अंदर हमको सभी समाच को जोड़ना पढ़ेगा इसलिए कि ये हिंदु सब्सक्राइब की सरकार आई मुसल्सल मुसल्मानों के खिलाफ इन लोगों ने धीरे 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 अपने जो एक जमाने अर्शे से इनके जो मन्सुबें नाग्पूर इनका जो हेड़कार संपरिवार का और उसके अंगर मुसल्मानों के तालुक में जो मन्सुबें थे 2014 से केंद्रीं की मोधी सरकार उसको धीरे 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 अमल में ला रही है दोस्तों यकीनां उससे पहले बहुत सारे मुतरियों ने आपके दिलों को और आपके ज़वातों को ज़वर्णे का काम किया है कि हम कब जा गएंगे यह सरकारे धीरे धीरे ज़विन आ रही है और हम खामोश तमाइशा बनके हर चीज़ को एक्सेप्ट कर रहे हैं तो मैं आज इस मंच से केंद्री की सरकार को आपके ज़वातों के नद्रत कर दो केना चाहता हूँ कि केंद्री की सरकार यह समझ ले कि मुसल्मार हर मसक्षले पर अपना सयम अपना सब्र इसलिए बता रहा है कि आने वाले वक्त में अकर उसके शर्यक पर और उसके मुसंमादों के जानामाल पर जिस्टम हरना हूंगा तो मुसंमाल इंडेश का खामोश नहीं रहने वाला है वक्त अब आ चुको है कि उन्होंने 3.0,000,000 पर मुसंमादों को पुछ होगा 370 पर मुसल्माना की तुक्ति रख को हाथ में लिया बापरी मस्जिद कफ़ेस का सुप्रिम कोर्ट के जरी बन्वा लिया अब आईए आगे आगे होता है क्या कि देश को मुसल्मान इस देश के अंदर दुयाना की बना चाहता है कि देश के मुसल्मान इस देश के अंगर जिस तरीके से फार्मा के अंगर हमारे मुसल्मान रोंगियों मुसल्मानों के साथ में जो हुए वो देश के मुसल्मान देखना जाता है तो हमें ये देखना नहीं है इसके लिए हमें एतेजाद करना पड़ेंगा और एतेजाद जिस हिंगल से किया जाएगा उसी एतेजाद को हमको आफिल हमें तक काम करना पड़ेंगा अग्षाफ़ने इसे जम्मेद लिम्हा के मात्यम से, राशकमल कि ऊपर एक आसरगों में एक केंडल मायर्ज किया. दो लोगों ने क्या क्या कि घुंब कर ना अज क्षित मों क्या कि भालत कूल जाए भूया है clockwise अगर नीए अगर कुछ करोण का बर्ना कई मुसल्मान है यह आज इसकी शुरुआ दिए आगे अमल बनावनी होंगी आप यहां से जाए तो शाल की बिया जाए सुकुन से जाए वरना क्या होता है कि आप कुछ करेंगे मगर इसका जो भी कुछ हरजाना होगा यहां पर प्राइटने वाले परिंदाल को जिन लोगों ने इजाज़त दी उन लोगों पर केसिस लगती है यह सारी चीजों भागि लोगों बिसूथ है हमको बिल्कुल हमारे सवरो गेसा हमारे साथ और करेंगो अनको आग्या न होड़ेंगा कमाम मुकर्रेम हंसा हम एक बात खात है लिएक से बी डर्वने की दरूरत नहीं है किसी से भी नहीं, हम सिरफ अल्लाह से डरने वाले हैं, ये रंगा विल्ला से कभी भी डरेंगे नहीं, ये देश रंगा विल्ला के वाबता नहीं है, एक शेर बोलने के लिए पर यहां पर आया हूँ, कि आ गई है तो रहेंगी नहीं जाने वाली उम्र भर ये सभेदी अब नहीं जाने वाली मैं मरूंगा तो इसी मिट्टी में दफन किया जाओगा मेरी मेरी मिट्टी भी कराची नहीं जाने वाली आप सब यहां पर यहां पर जो एकटा हुए हैं हम नहीं हुए है पुरा देश जो है इसके खिलाब है हम नहीं चाहते किसी भी सूरत में इस देश की जो आइन है जो जिस को अलंब पे इस देश को खड़ा किया गया है हमारे भुज़ूगों ने उसको हम डहले नहीं नहीं देंगे हमारा किसी से कोई जाथ से कोई धर्म से कोई किसी बाशिंदे से हमारा कोई uh दुश्मनी नहीं है हम यहां पर अमन वो हमान के साथ में रहना चाहते हैं हमें कोई धर्म से कोई लेना देना नहीं जब इस देश में सब एक है तो सब को एक नजर से देखा जाना चाहिए यहां के बाशिन्दे हैं हम हम यहां के किराइदार नहीं है हमारा मुल्क है यह हमने इसे सीचा है हमने कुर्बानिया पेश किये तब जाकर आज़ादी मिली है आज हम कोई कहते हो कि तुम जो है इनार्शी के बाहर चले जाओ जो भिल लाया गया है वो मुसल्मानों के खिलाब है मुसल्मानों को किसी भी तरीके से उलजा कर किसी भी तरीके से उसकी मशाल को जला कर ये हुकुमत जो है अपना काम करते आई है और आए इतना मुस्तक्विल में ये इसी अरत्य अमल में काम करेंगे ताकि इनको हुकुमत चाहिए, हमें हुकुमत नहीं चाहिए, हमें अपने हग चाहिए हम अपने हग की लड़ाई हमेशा लड़ते रहेंगे चाहे हमारी जाने पेश करना पड़े चाहे इस देश से हमको किसमोई भी सुरत में निकाला नहीं जाएगा हम निकलेंगे भी नहीं किसी भी हाल में और यह जो बिल लाया गया है यह मुसल्मानों के खिलाफ बर्जी है यह हमारे हमारी जो हक है उसकी हक तलफी है हम चाहते हैं कि इस बिल को जल से जल जोड़े रड़ किया जाए ताके यहां के हर मुसल्मान हर हिंदू माई हर समाच से हर धरम से तालुक रखने वाले एक जान होकर इस देश को आगे बढ़ा है देश की जो आज की हलात है वो इतने बत्तर है कि आप बता नहीं सकते यहां की एकोनामी गिर चुकी है यहां के कारोबार बंद हो चुके है यहां के मजदूर जो है रो रहे हैं अब यहां से हमारे शुरूआत हुए इसके बाद अब इत हमें अपने मकामात पर इसी तरह से अमल के साथ जाना हैं लेकिन यह लडाई खतम नहीं यह लडाई हमारे जब तक जब बिल कैसल ने होता जब तक बिल यहां से इसको रेस्ट नामुद ने किया जाता हम आखरी सास सबसे पहले पर आगया कि रहोगा हमारे जमत के साथ ही रहेगे और इंशाला वह मामिले तो सक पुरी दुनिया और हुकमत देखेगी